Hello friends, welcome to GABS classes. दोस्तों ये है हमारी वीडियो नंबर 5, C++ की वीडियो नंबर 5। इससे पहले ऑलरेडी 4 वीडियोस हम अपलोड कर चुके हैं और मेरी सब स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है, अगर आपने पहले की वीडियोस नहीं देखी तो प्लेलिस्ट बनी है, डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक गिवन है और यहां पर भी आ रहा है, तो आप सारी वीडियोस को सीक्वेंस में देखना। सीक्वेंस में देखोगे तो C++ बहुत आसान लगेगा। टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, वीडियो को स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने से पहले मैं स्वागत करना चाहूंगा आपका GABS CLASSES के चैनल में।
अब हम करेंगे
दोस्तों इससे पहले वाली वीडियो के अंदर लास्ट में मैंने आपको सिखाया था इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। उम्मीद रखूंगा आपने प्रैक्टिकल करा होगा और साथ साथ में जो जो मैं आपको असाइनमेंट्स के क्वेश्चन देता जा रहा हूं उसका भी आप प्रैक्टिकल्स कर रहे होंगे। अगर आप प्रैक्टिकल नहीं करोगे, असाइनमेंट सॉल्व नहीं करोगे तो आपका बेस क्लियर नहीं होगा और बेस क्लियर नहीं होगा तो आगे आने वाले टाइम में प्रॉब्लम आएगी। तो मेरी एडवाइस सब स्टूडेंट से है कि साथ साथ प्रैक्टिकल जरूर करना, असाइनमेंट सारे जरूर सॉल्व करना। दोस्तों अब हमारा बेस थोड़ा सा बनता जा रहा है। इस वीडियो में हम थोड़ा सा अपना लेवल को और इंक्रीज करेंगे। इस वीडियो के अंदर हम दो क्वेश्चंस पढ़ेंगे, दोनों ही बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और उन दोनों क्वेश्चंस के अंदर हम इंपॉर्टेंट पॉइंट समझेंगे, नए कंसेप्ट सीखेंगे। एक चीज और, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कई स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं वो जो कोई दूसरी बुक को रेफर कर रहे होते हैं, फिर बार बार हमसे पूछते हैं सर ये टॉपिक कब आएगा, ये चीज हम कब पढ़ेंगे। दोस्तों जो भी GABS CLASSES में पढ़ रहा है उन सबसे मेरी रिक्वेस्ट ये है कि पेशेंस के साथ चलो। आप कोई दूसरी बुक रेफर कर रहे हो मैं मना नहीं करूंगा, लेकिन पहले आप GABS CLASSES के असाइनमेंट सॉल्व करो, GABS CLASSES की वीडियोस के जो कंसेप्ट सिखाए जा रहे हैं उसको समझो। धीरे धीरे जब लेवल बढ़ेगा तो जो क्वेश्चंस दूसरी बुक के अंदर हैं थ्योरेटिकल के जैसे हो गए, वो सारे मैं क्वेश्चंस के साथ कवर करता हुआ चलूंगा। ऐसा कभी भी नहीं करूंगा कि पहले मैं आपको सारी थ्योरी समझाऊं फिर उसके बाद आगे कंसेप्ट सिखाऊं। नहीं, थ्योरी सीखने का तरीका यही है कि आप प्रोग्राम करो, उस प्रोग्राम में उस कंसेप्ट को सीखो और उसके बाद आप खुद थ्योरी बना के लिख दो।
ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो कंसेप्ट अब हम इस क्वेश्चन में पढ़ने जा रहे हैं, ये कंसेप्ट बहुत सारे क्वेश्चंस के अंदर यूज होगा ही होगा, ठीक है, राइट। अब जैसे कि हमने इतने सारे क्वेश्चंस कर लिए प्रोग्रामिंग के, थोड़ा सा अपना लेवल बढ़ाते हैं, एक नया क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है write a program to input one number from the user and print the last digit of a number. Question का मतलब ये हुआ कि एक नंबर यूजर डालेगा और जो भी वो नंबर यूजर डालेगा हमें लास्ट नंबर प्रिंट करना है। जैसे कि मैंने एग्जांपल लिया, अगर नंबर है यूजर ने एंटर करा 981, तो आउटपुट क्या आना चाहिए हमारा, 1 आंसर आना चाहिए। एक और लेता हूँ, नंबर है फॉर एग्जाम्पल हमारा 1984, तो आउटपुट क्या आना चाहिए, 4 आना चाहिए। अब ध्यान देना, जब भी प्रोग्रामिंग का क्वेश्चन आएगा आपको उसके अंदर बहुत ज्यादा सोचना पड़ेगा। अभी तक हम कर रहे थे सिंपल से क्वेश्चंस, अब हमारा लेवल बढ़ रहा है तो इसलिए हम थोड़े से हायर लेवल पे क्वेश्चन पे चलते हैं, थोड़ा सा लेवल बढ़ाते हैं। इस क्वेश्चन के अंदर आपको सोचना बहुत पड़ेगा, तो जब भी प्रोग्राम करना हो तो सबसे पहले आप उसको सोचो, जितना ज्यादा सोचोगे उतने ज्यादा प्रोग्रामिंग कंसेप्ट क्लियर होंगे, ठीक है, राइट। तो प्रोग्रामिंग एक ऐसा नहीं है कि आपने पढ़ लिया और समझ में आ गया, उसमें आपका अपना लॉजिकल माइंड भी चलाना बहुत जरूरी है। वो तभी चलेगा जब आप सिंपल से क्वेश्चन से सोचना स्टार्ट कर दोगे। तो अब ऐसे क्वेश्चन आएंगे जिसमें हमें सोचना बहुत पड़ेगा, ठीक है। तो देखते हैं, अगर नंबर मेरे को ये दिया हुआ 981, तो हम ऐसा क्या करें जो लास्ट डिजिट आएगा। सोचो क्या करेंगे ऐसा हम। आपको उसके अंदर कुछ मैथमेटिक्स करना है, कुछ plus minus divide multiply, hint है प्लस माइनस डिवाइड मल्टीप्लाई कुछ करना है। तो आगे चलने से पहले आप 5 मिनट इस प्रोग्राम को सोचना कि ऐसा मैथ्स के अंदर हम ऐसा क्या कर सकते हैं जो लास्ट डिजिट देगा, ठीक है। मैं कंटिन्यू करता हूँ, लेकिन आप इस वीडियो को पॉज करना, 5-7 मिनट सोचना, फिर उसके आगे इसका कंटिन्यूशन का पार्ट देखना। अब मैं इसको समझाता हूँ लॉजिक कैसे चलेगा। सपोज एक नंबर ले लिया मैंने 45456। अगर मैं इस नंबर को 10 से डिवाइड करूंगा तो जैसे देखते हैं मैथ्स में हम कैसे डिवाइड करते हैं, 10 से डिवाइड करा, नंबर था 456, पहले क्या आ गया 40 आ गया, और क्वेश्चन ऊपर कितना आ गया 4, फिर कितना है रिमाइंडर 5, 5 और 6 56 हो गया। 56 को डिवाइड कर रहे हैं फिर से 10 से, तो रिमाइंडर कितना आ जाएगा 6 आ जाएगा। ध्यान देना नंबर क्या लिया था हमने 456 और रिमाइंडर कितना आ रहा है 6। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर आप किसी भी नंबर को 10 से डिवाइड करोगे तो वो हमेशा लास्ट डिजिट देगा अगर रिमाइंडर ले रहे हैं तो, ठीक है। क्वेश्चन में लास्ट डिजिट नहीं आ रहा, क्वेश्चन में क्या आ रहा है 45 और रिमाइंडर में क्या आ रहा है लास्ट डिजिट 6, राइट। ऐसे कोई भी आप एग्जाम्पल ले लो, उसको सॉल्व करके देखो, हमेशा यही होगा। नंबर को 10 से डिवाइड करो, रिमाइंडर लोगे, that will give the last digit of a number, ठीक है। तो हम देखते हैं इसको कोड कैसे लिखना है।
स्टार्ट करा #include iostream.h,
Void main int a, b, a एक नंबर एंटर कराएंगे, b जिसके अंदर हम रिमाइंडर लेंगे। तो सबसे पहले क्या करना है, एंटर करवाना है नंबर। नंबर तो हमें नहीं पता,
तो बोला cout enter the number. तो किससे एंटर कराना है, सी इन ए। क्या लिखा, सी इन ए।
यहां तक क्लियर। अब क्या करा, जो नंबर है उसको किससे डिवाइड करा 10 से, तो a divide का साइन 10 किसको दे दिया मैंने, लेफ्ट साइड में आ गया b। अब b के पास क्या आ गया, लास्ट डिजिट आ गया और उसको प्रिंट कर देता,
लिखा cout last digit is B.
Right. Simple है। क्या करा, नंबर एंटर करा, डिवाइड करा 10 से और b को दिया और साथ में शो कर दिया क्योंकि b के पास लास्ट डिजिट आ गया। अब ध्यान देना इस क्वेश्चन के अंदर मिस्टेक है। इस क्वेश्चन में क्या मिस्टेक है, हमें ध्यान देना, हमें क्या करना था, लास्ट डिजिट चाहिए था। हमें क्या चाहिए था, लास्ट डिजिट, मतलब रिमाइंडर चाहिए था। जो मैंने यहाँ पे डिवाइड का साइन यूज करा, ये हमें लास्ट डिजिट नहीं देगा, ये क्या देगा, हमें क्वोशेंट देगा, मतलब रिमाइंडर नहीं देगा, हमें क्वोशेंट देगा। और हमें क्या चाहिए था, रिमाइंडर चाहिए था। तो इस डिवाइड को हटाते हैं, this is incorrect, wrong है। डिवाइड की जगह क्या आ गया, परसेंटेज का साइन। क्या आ गया डिवाइड की जगह, परसेंटेज का साइन। अब समझते हैं परसेंटेज क्या होता है। कंप्यूटर के टर्म्स के अंदर दो सिंबल होते हैं, एक होता है डिवाइड का जो स्लैश था और एक होता है परसेंटेज। डिवाइड वाले को, स्लैश वाले को बोलते हैं डिवीजन ऑपरेटर। ये क्या देगा, डिवाइड करके क्वोशेंट देगा। और परसेंटेज का जो साइन है that is called as modulus operator, that is called as modulus operator. Modulus operator हमें क्या करेगा, डिवाइड करके रिमाइंडर देगा। तो इसमें हमें क्या चाहिए, रिमाइंडर चाहिए, तो इसलिए क्या लेना पड़ेगा, परसेंटेज का साइन लेंगे। ठीक है, तो लिख लो इस प्रोग्राम को। अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 11, write a program to input one number from the user and print all the digits except last digit. इस क्वेश्चन में हमें क्या करना है, सारे नंबर्स प्रिंट कराने हैं, लास्ट डिजिट नहीं कराना। पहले वाले क्वेश्चन में हमने सिर्फ लास्ट डिजिट प्रिंट करा था, इस क्वेश्चन में लास्ट डिजिट नहीं करना, बाकी सारे करने हैं। जैसे कि एग्जांपल लेता हूं, नंबर है 981, तो आउटपुट क्या आना चाहिए 98, क्योंकि लास्ट नहीं करना, उससे पहले सारे करने हैं। एक और एग्जांपल लिया, अगर नंबर है 1984, तो आंसर क्या आना चाहिए 198। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि प्रोग्राम करने से पहले हमें सोचना पड़ेगा, ऐसा हम नंबर के साथ क्या करें जो हमें जो रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आंसर मिलेगा। तो थोड़ा सा सोचो, 2-4 मिनट 5 मिनट सोचो और तब तक वीडियो पॉज करना और फिर उसके बाद कंटिन्यूशन पे चलना। ठीक है, ध्यान देना, अगर मैं किसी भी नंबर को डिवाइड करता हूं 10 से और क्वोशेंट लेता हूं, क्या लूंगा, क्वोशेंट लूंगा, तो वो हमेशा हमें लास्ट डिजिट को छोड़ के बाकी सारे डिजिट देगा। इससे पहले वाले क्वेश्चन में मैंने क्या कहा था, किसी भी नंबर को डिवाइड करेंगे 10 से और रिमाइंडर लेंगे, that will give the last digit, वो क्या देगा, लास्ट डिजिट देगा। लेकिन इस क्वेश्चन में हमें लास्ट नहीं चाहिए, बाकी सारे चाहिए, तो क्या करेंगे, 10 से डिवाइड करेंगे और क्या ले लेंगे, क्वोशेंट ले लेंगे। समझते हैं एग्जाम्पल से, जैसे मैथ्स में डिवाइड करते हैं, डिवाइड करके दिखाता हूं आपको, एक एग्जाम्पल लेता हूं। वही लिया मैंने सेम एग्जाम्पल 456, इसको मैंने 10 से डिवाइड करा। पहले किससे डिवाइड होगा, 4 से, तो कितना आ गया 40, क्वोशेंट कितना आ गया 4। उसके बाद ये क्या बन गया, 56 बन गया। 56 को 10 से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा, 50 आ जाएगा, और क्वोशेंट कितना आएगा 5, रिमाइंडर कितना आ जाएगा 6 आ जाएगा। अब ध्यान देना, नंबर था मेरा 456 जो डिवाइड करा, और क्वोशेंट कितना आ रहा है 45, रिमाइंडर कितना आ रहा है 6। तो इस क्वेश्चन में हमें लास्ट डिजिट नहीं चाहिए, बाकी सारे डिजिट चाहिए। तो जो क्वोशेंट आ रहा है उसमें लास्ट डिजिट नहीं आ रहा, बाकी सारे आ रहे हैं। तो इसका मतलब क्या करना है, इस क्वेश्चन में हमें 10 से डिवाइड करेंगे और उसके बाद क्या ले लेंगे, क्वोशेंट ले लेंगे। ठीक है, चलते हैं अब इसको लिखते हैं, प्रोग्राम कैसे लिखा जाएगा।
स्टार्ट करा #include iostream.h,
void में कितने वेरिएबल्स लूंगा, दो वेरिएबल्स, int a, b। दो क्यों लिए, एक नंबर यूजर एंटर करेगा और क्या आएगा, b ले लूंगा जिसके अंदर लास्ट डिजिट को छोड़ के बाकी सारे नंबर्स आ जाएंगे। तो नंबर एंटर कराना लिखा,
तो बोला cout enter the number.
अब इस ए को किससे डिवाइड करेंगे हम, 10 से डिवाइड करेंगे। और क्या चाहिए हमें, लास्ट डिजिट नहीं चाहिए, बाकी सारे चाहिए, तो इसका मतलब क्वोशेंट चाहिए। क्वोशेंट के लिए कौन सा सिंबल होता है, डिवीजन ऑपरेटर। तो ए डिवाइड बाय 10 किसको दे दिया, बी को दे दिया। अब बी के पास क्या आ जाएगा, लास्ट डिजिट को छोड़ के बाकी सारे। तो प्रिंट किसको कर देंगे हम, बी को कर देंगे।
तो लिखा cout all the digit except last digit is B।
ठीक है, ये बिल्कुल करेक्ट है। क्यों करेक्ट है, क्योंकि हमें क्वोशेंट चाहिए था और डिवीजन क्या देगा, क्वोशेंट। दोबारा से इंपॉर्टेंट पॉइंट पे चलता हूँ जो पहले क्वेश्चन में पढ़ा था हमने। एक होता है डिवाइड का साइन और एक होता है percentage. Divide is known as division operator. ये क्या करेगा, किसी भी नंबर को अगर आप डिवाइड करोगे तो उससे जो क्वोशेंट आएगा क्वोशेंट देगा। तो पहला क्या देगा, it gives quotient after division. Second वाला कौन सा है, percentage. It is called as modulus operator. इसको हम क्या कहेंगे, that is modulus operator. ये क्या करेगा, डिवाइड करेगा, जो भी नंबर लिखा है उससे डिवाइड करेगा और क्या दे देगा हमें, रिमाइंडर देगा। ठीक है, it gives remainder after division, right. लिख लो इस प्रोग्राम को।
आप बहुत लकी हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे सर ये बात क्यों कह रहे हैं, आप बहुत लकी क्यों हैं? उसका सिंपल सा रीजन है, आपके पास मौका है लोगों की मदद करने का। अब वो कैसे है? अभी मैं आपके सामने यहाँ पे एक रिजल्ट दिखाऊंगा। ये रिजल्ट है उस इंसान का जो अपनी जिंदगी में बहुत परेशान थे। किस चीज से परेशान थे? अपनी सेहत से रिलेटेड वो परेशान थे, बहुत ज्यादा वेट था उनका और उन्होंने पता नहीं क्या क्या कर लिया। तो पहले मैं आपको रिजल्ट सुनाऊंगा, रिजल्ट सुनना और अच्छा लगे तो अप्रिशिएट जरूर करना।
मैंने 50 किलो वजन कम किया है 10 महीने के अंदर अंदर 50 किलो। आप लोग कहाँ रह गए हो मेरे साथ?
तो दोस्तों हमने ये रिजल्ट सुना। अब इस रिजल्ट से क्या पता चला? इस रिजल्ट से पता चला कि जिनका रिजल्ट दिखाया उन्होंने बहुत इजीली अपना वेट कम करा, वजन घटा लिया आराम से, बहुत इजीली। और दुनिया के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपने वेट से परेशान हैं। मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था आप बहुत लकी हैं। अगर आप या आपकी फैमिली में कोई भी ऐसा इंसान है जिसका वेट बहुत ज्यादा है और वो परेशान है, तो जो नंबर बीच में फ्लैश कर रहा है कॉल करो, इंफॉर्मेशन लो, कैसे इजीली घर बैठे बैठे वेट को कम करा जा सकता है, कैसे आप आराम से घर से ही वेट कम कर सकते हो। और अगर आपकी फैमिली में नहीं या फिर आपके कोई पड़ोस में कोई ऐसा बंदा है तो उनको हमारा नंबर जरूर दे देना। क्यों? क्योंकि जब आप किसी इंसान की हेल्प करेंगे और वो बाद में जो वर्ड्स बोलेगा thank you, वो आपको दिल पे लगेगा और आपको एक्चुअली में रियलाइज होगा कि आपने लाइफ में एक बहुत बढ़िया काम करा है। तो दोस्तों मैंने आपको एक जगह दिखा दी जहां पर लोगों की मदद होती है, वेट कम कराया जाता है और जिससे उनकी सेहत में सुधार आता है।
दोस्तों मैंने अभी आपको दो क्वेश्चन सिखाए, दोनों क्वेश्चंस के अंदर आपने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी सीखे। ये असाइनमेंट के क्वेश्चंस हैं, ये आपने करने हैं। अगर आप असाइनमेंट सॉल्व नहीं करोगे तो बहुत बड़ी गलती करोगे, असाइनमेंट जरूर सॉल्व करना।
We are the number one, helping people lose weight easily. देखो रिजल्ट्स क्रिएट कैसे हो रहे हैं उसके लिए कम्युनिटी है। अगर आप देखना चाहते हो कम्युनिटी हमारी कैसे वर्क करती है तो बीच में नंबर फ्लैश हो रहा है। सिर्फ और सिर्फ करना क्या है, व्हाट्सएप पर आपने लिखना है अपना नाम और हेल्थ, सिर्फ लिखना हेल्थ। उसके बाद हम आपको इंफॉर्मेशन देंगे कैसे आप हमारी कम्युनिटी देख सकते हो। आपको व्हाट्सएप पे ही मैसेज आएगा।
Anywhere you go, anywhere you go, you belong.